आपको ऑटोमेटिक वाला यहाँ पे आपको गियर बॉक्स देखने को मिल जाता है सीएनजी के साथ में। ये कॉम्बिनेशन आपको काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम मिलने वाला भाई इस कार में। और साथ में बात राम राम सभी भाइयों ने, मैं हूं आपका अपना Aman Tiwari. तो आज हम फिर से आप लोगों के लिए एक खास कार की वीडियो लेके आ गए हैं। जी हां, मैं बात कर रहा हूं यहां पे Tata Tigor CNG automatic XZA variant की, जिसको भाई काफ़ी लोगों की डिमांड थी और काफ़ी लोगों के कमेंट सेक्शन में कमेंट आ रहे थे कि भाई इसकी वीडियो मुझे चाहिए और जल्दी जल्दी भाई इसके वीडियो लाइए। तो भाई मैं आप लोगों के लिए वीडियो आज लेके आया हूँ हमारी Tata Tigor XZA CNG automatic की। यहाँ पर अगर बात करने वाले हैं कि इसमें आपको क्या क्या खास मिल जाता है और इसकी भाई यहाँ पे ड्राइविंग कैसी रह जाती है वो आपको नेक्स्ट वीडियो में लेके हम बताएंगे। लेकिन अब सबसे पहले देखते हैं भाई यहाँ पे आपको इसके XZA variant में सीएनजी ऑटोमेटिक में आपको क्या क्या खास मिल जाता है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले भाई इसकी की से। तो यहाँ पर अगर की की बात की जाए तो की आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाती है, जिसमें लॉक अनलॉक करने की और टेल गेट ओपन और यहाँ पे हेडलाइट ओपन करने की आपको इसमें बटन देखने को मिल जाती है। साथ ही में अगर बात की जाए इसके इंजन की, यहाँ पे इसमें आपको 1.2 लीटर वाला यहाँ पे सीएनजी इंजन आपको देखने को मिल जाता है, जो यहाँ पर भाई आपको 72 bhp और 95 न्यूटन टॉर्क मीटर आपको यहाँ पे पावर देता है, जो कि मुझे सीएनजी के हिसाब से कार में आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी यहाँ पे पावर आपको देखने को मिल जाती है। खासकर अगर हम बात करें इसमें और भी क्या क्या खास मिल जाता है, तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इसकी कार से फ्रंट साइड में। तो यहाँ पे आपको मिल जाती है इसमें प्रोजेक्टर, हेलोजन हेडलाइट और साथ में इस तरीके से नॉर्मल आपको यहाँ पे हेडलाइट देखने को मिल जाती है। लेकिन हाँ, अगर साइड इंडिकेटर की बात की जाए तो साइड इंडिकेटर आपको यहाँ पे हेडलाइट के साथ में ही कनेक्टेड आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। साथ ही में यहाँ पे एक आपको क्रोम की लाइन देखने को मिल जाती है, जो कि भाई यहाँ पे कार की लुक को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे प्रीमियम लुक बना देती है। साथ ही में अगर फ्रंट साइड की लुक की बात की जाए ग्रिल की, तो यहाँ पे ग्रिल में भी आपको क्रोम और पियानो फिनिश का वर्क देखने को मिल जाता है। साथ ही में यहाँ पे 2024 वाला वही टाटा का लोगो आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही में अगर बात की जाए तो इसमें आपको फ्रंट साइड में कोई भी पार्किंग सेंसर देखने को नहीं मिलते। लेकिन हाँ, अगर बात की जाए इसके फॉग लैम्प की, तो वो आपको हेलोजन फॉग लैम्प देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको डे टाइम डीआरएल देखने को मिल जाते हैं, जो कार की लुक को काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस कर देते हैं फ्रंट साइड की लुक को। अगर बात की जाए इसकी ग्राउंड क्लियरेंस की, तो यहाँ पे आपको ग्राउंड क्लियरेंस 165 mm की देखने को मिल जाती है, जो एक सेडान के हिसाब से यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने को मिल जाती है। साथ ही में अगर आप बात करें इसके साइड प्रोफाइल में, साइड प्रोफाइल में आपको कैसा क्या खास मिल जाता है, तो साइड प्रोफाइल में अगर बात की जाए तो यहाँ पे आपको सबसे पहले तो इसमें आपको 14 इंचेस की यहाँ पे आपको एलॉय व्हील देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे अगर बात की जाए तो फ्रंट साइड में आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाते हैं। साथ ही में अगर बात की जाए तो यहाँ पे आपको इस तरीके से यहाँ पे आपको मिरर देखने को मिल जाता है और इसी के ऊपर यहाँ पे आपको साइड इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं। और हाँ, अगर बात करी जाए इसके साइड प्रोफ़ाइल में तो यहाँ पे इसमें आपको क्रोम डोर हैंडल देखने को मिल जाते हैं एक्स जेड ए वेरिएंट में सी एन जी ऑटोमेटिक में। और साथ ही में बैक साइड में अगर बात की जाए तो बैक साइड में यहाँ पे आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिलते हैं। और साथ ही में अगर बात की जाए तो फ्यूल टैंक कैपेसिटी की, तो यहाँ पे आपको सत्तर लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको देखने को मिल जाती है। और साइड प्रोफाइल में यहाँ पे भी आपको क्रोम की लाइन देखने को मिल जाती है, जो कि कार को काफ़ी ज़्यादा इनहेंस कर देती है साइड प्रोफाइल के लुक को। लेकिन इसमें आपको कोई भी यहाँ पे रूफ रेल देखने को नहीं मिलती है। लेकिन अगर बात की जाए इसके रियर प्रोफाइल की, तो रियर प्रोफाइल भी आपको काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर अगर स्टार्ट कर जाए इसके टेल लाइट से, तो यहाँ पे आपको बैक साइड में एलईडी ही टेल लाइट देखने को मिल जाती है। साथ ही में यहाँ पे आपको हेलोजन इंडिकेटर देखने को मिल जाता है। और बैक साइड में यहाँ पे आपको टिगोर की बैजिंग, 2024 वाला टाटा का लोगो और यहाँ पे आपको आई सी एन जी की बैजिंग देखने को मिल जाती है। और साथ ही में बैक साइड में यहाँ पे इसमें आपको डिफॉगर के साथ साथ यहाँ पे इसमें आपको स्पॉइलर और साथ में एंटीना भी आपको देखने को मिल जाता है। और बैक साइड में यहाँ पे इसमें आपको पार्किंग कैमरा देखने को मिल जाता है कि साथ साथ यहाँ पे आपको बैक साइड में दो पार्किंग सेंसर भी देखने को मिल जाते हैं। और बैक लाइट यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाती है। और नीचे साइड में अगर बम्पर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको एक क्रोम की लाइन दिखेगी, जो बैक साइड की लुक को भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे आपको इनहेंस करती हुई नजर आएगी। तो ये थी हमारे कार का एक्सटीरियर। अब चल के देखते हैं इसका इंटीरियर कैसा मिलता है, तो आइए चल के देखते हैं। तो भाई अब अगर फाइनली कार की इंटीरियर की बात की जाए तो जब भी हम यहाँ पे इंटीरियर में जाएंगे तो सबसे पहले तो यहाँ पे आपको इसमें कीलेस एंट्री देखने को मिल जाती है। सबसे पहले हम कार को करते हैं यहाँ पे अनलॉक इस तरीके से। और यहाँ पे अगर बात की जाए ड्राइवर साइड के डोर में आपको क्या क्या खास मिल जाता है, तो यहाँ पे अगर बात की जाए तो यहाँ पे ऑटोमेटिक में आपको कुछ यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस देखने को मिल जाते हैं कार के। और यहाँ पे अगर बात की जाए तो चारों पावर विंडो का कंट्रोल देखने को मिल जाता है। यहाँ पे क्रोम आपको डोर हैंडल देखने को मिल जाता है इंटीरियर में। साथ में यहाँ पे आपको वाटर वाटर रखने की स्पेस देखने को मिल जाती है। एक आपको यहाँ पे बड़ा सा स्पीकर देखने को मिल जाता है। और साथ ही में यहाँ पे ओ आर बी एम कंट्रोल की आपको बटन्स देखने को मिल जाती है। साथ ही में अगर बात की जाए कार में तो इसमें यहाँ पे आपको कोई भी यहाँ पे वेंटिलेटेड सीट या इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल आपको ड्राइवर और को ड्राइवर सीट आपको एक भी देखने को नहीं मिलती। और यहाँ पे अगर बात की जाए तो ड्राइवर साइड की सीट यहाँ पे आपको हाइट एडजस्टेबल का यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो आप चल के देखते हैं फाइनली इंटीरियर कैसा क्या मिलता है, तो आइए चल के देखते हैं। तो भाई फाइनली अब हम लोग आ चुके हैं कार के इंटीरियर पे। अगर इंटीरियर की बात की जाए, इंटीरियर में यहाँ पे आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलने वाले हैं। मतलब इंटीरियर में आपको कोई भी छोटा सा भी माइनर आपको यहाँ पे चेंजेस देखने को नहीं मिलने वाले हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसके डैशबोर्ड से, तो यहाँ पर वही डैशबोर्ड आपको देखने को मिल जाता है सेम, यहाँ पर कोई भी आपको चेंजेस देखने को नहीं मिलते। अगर इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात कीजिए तो वही आपको सेवन इंच की यहाँ पे हर वन की आपको टच डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। साथ ही में अगर बात की जाए तो यहाँ पे स्पीडोमीटर भी वही आपको सेम देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको कई सारे फंक्शन ऑपरेट करने के आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे मल्टी फंक्शन आपको स्टीयरिंग देखने को मिल जाती है। साथ ही में अगर बात की जाए तो स्टीयरिंग में यहाँ पे आपको सॉफ्टनेस फील होने वाली है। साथ ही में अगर बात की जाए सेफ्टी के, तो यहाँ पे आपको दो एयरबैग देखने को मिल जाते हैं, एक ड्राइवर साइड में तो एक आपको को ड्राइवर साइड में आपको एयरबैग देखने को मिल जाती है। साथ ही में अगर बात की जाए तो एसी विंड्स भी आपको यहाँ पे काफी ज्यादा इंटीरियर में प्रीमियम लुक देते हुए नजर आती हैं। साथ ही में बात की जाए इसके सेंटर कंसोल की, तो यहाँ पर अगर सेंटर कंसोल में बात की जाए तो यहाँ पे आपको टेल गेट ओपन करने की आपको बटन मिल जाती है। साथ ही में यहाँ पर सेंटर लॉकिंग की आपको बटन देखने को मिल जाती है। सीएनजी ऑपरेट करने के लिए आपको बटन मिल जाती है। स्टार्ट स्टॉप करने की यहाँ पे आपको बटन देखने को मिल जाती है। ऑटोमेटिक यहाँ पे आपको क्लाइमेट कंट्रोल देखने को मिल जाता है। साथ ही में यहाँ पर अगर बात की जाए तो फाइव वोल्ट फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन और यहाँ पे आपको ट्वेल्व वोल्ट फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस तरीके से यहाँ पे आपको कुछ मोबाइल और की रखने की स्पेस देखने को मिल जाती है। साथ ही में बात करें जाए मेन चीज़ यहाँ पे जो आपको ऑटोमेटिक वाला यहाँ पे आपको गियर बॉक्स देखने को मिल जाता है सीएनजी के साथ में। ये कॉम्बिनेशन आपको काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम मिलने वाला भाई इस कार में। और साथ ही में बात की जाए तो यहाँ पे आपको मैनुअल हैंड ब्रेक, यहाँ पे आपको दो कप होल्डर का ऑप्शन, साथ ही में यहाँ पे अभी आपको ट्वेल्व आवर्स फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। साथ ही में यहाँ पे भी आपको कुछ स्पेस देखने को मिल जाती है। बैक साइड में भी यहाँ पे आपको कुछ स्पेस देखने को मिल जाती है। साथ में अगर स्पेस की बात की जाए तो यहाँ पे भी आपको मिरर मिल जाता है ड्राइवर साइड में, ये मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी। और यहाँ पर अगर बात की जाए तो रियर मिरर आपको मैनुअल एडजस्टमेंट देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर अगर बात की जाए तो यहाँ पे भी आपको वही सेम मिरर देखने को मिल जाती है। साथ ही में अगर बात की जाए इसके ग्लव बॉक्स की, तो यहाँ पे भाई आपको कूल ग्लव बॉक्स देखने को मिल जाता है X Z A C N G automatic Tigor में। तो ये था हमारा कार का फर्स्ट रो। अब चल के देखते हैं सेकंड रो में कैसा क्या मिलता है, आइए चल के देखते हैं। सेकंड रो की यहाँ पे अगर बात करेंगे तो सबसे पहले देखेंगे यहाँ पे भाई ड्राइवर साइड की, यहाँ पे बैक साइड के रो में डोर में आपको क्या क्या खास मिल जाता है। यही कि यहाँ पे आपको ट्वीटर स्पीकर देखने को मिल जाता है, एक यहाँ पे आपको बड़ा सा स्पीकर और यहाँ पे वाटर वाटर रखने की स्पेस देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे अगर बात की जाए पावर विंडो का आपको कंट्रोल देखने को मिल जाता है। और साथ ही में यहाँ आपको सॉफ्टनेस सा फील होने वाला है, यहाँ पर कोई हार्ड मटेरियल का यूज़ नहीं किया गया। साथ में बात की जाए तो यहाँ पर वही क्रोम डोर हैंडल आपको बैक साइड में भी देखने को मिल जाता है। अगर आप फाइनली बात करें भाई स्पेस की इंटीरियर की सेकंड रो में, तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से अच्छी सी भाई यहाँ पे स्पेस आपको देखने को मिल जाती है। लेकिन हाँ, एक चीज़ यहाँ पे आपको मिसिंग मिलती है, यहाँ पे आपको सेकंड रो में कोई भी रियर एसी और यहाँ पे कोई भी आपको चार्जिंग पॉइंट देखने को नहीं मिलते हैं। तो ये थी हमारी सेकंड रो। अब चल के देखते हैं यहाँ पे बूट स्पेस आपको कैसे क्या मिल जाती है सीएनजी में।
साथ ही में अगर बात की जाए इसके बूट स्पेस की तो यहाँ पे भाई सीएनजी सिलेंडर होने के बावजूद भी आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी बूट स्पेस देखने को मिल जाती है। सबसे पहले तो यहाँ पे करेंगे कार को अनलॉक और भाई यहाँ पे आपको इसका बूट स्पेस का यहाँ पे गेट आपको काफ़ी ज़्यादा बूट गेट यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हैवी फील होने वाला है, जबकि यहाँ पे अगर बात की जाए हाइड्रोलिक प्रेशर भी लगे हुए हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पे आपको ओपन करते समय बहुत ज़्यादा हैवी फील होने वाला है। लेकिन अगर हाँ बात की जाए इसकी बूट स्पेस की तो यहाँ पे आपको बूट स्पेस 205 लीटर की देखने को मिल जाती है आफ्टर सीएनजी सिलेंडर होने के बावजूद। मतलब टाटा वालों ने अपनी इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव किया है। सीएनजी सिलेंडर देने के बावजूद भी अपनी यहाँ पे भाई स्पेस को उन्होंने बूट स्पेस को इंक्रीज किया है। और साथ ही में अगर बात की जाए इस कार के प्राइस की तो इसकी EX-SHOWROOM/PRICE होने वाली है आठ लाख पचासी हज़ार से इसकी EX-SHOWROOM/PRICE स्टार्ट होती है। तो आप लोगों को कैसी लगी मेरे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। So please like subscribe my YouTube channel. Thank you very much.